नमस्कार, रागगीरी में आपका स्वागत है और हम स्वागत करने जा रहे हैं Gayatri Asokan का, जो उन खुशनसीब लोगों में से हैं जिन्हें बचपन से संगीत का संस्कार मिला है, संगीत का साथ मिला है और उस संस्कार को उन्होंने बहुत सहेज कर रखा है, बहुत संभाल कर रखा है और लगातार उसके प्रति रही हैं समर्पित। गायत्री, बहुत बहुत स्वागत है आपका।
नमस्ते जी, thank you for having me in Raaggiri.
अच्छा, इसमें तो पहले तो सिलसिलेवार तरीके से शुरुआत ही यहीं से करते हैं कि जो मैंने कहा कि संगीत के संस्कार, और आपके यहाँ तो आपकी ग्रैंड मदर ने एक तरीके से आपके अंदर संगीत के बीज डाले, तो क्या कुछ याद आता है वो बचपन के बारे में, मुझे जरा कुछ बताइए।
See, frankly speaking, my grandmother was a music teacher, लेकिन इतना मैं ठीक तरह से सीख नहीं पाई बचपन में, क्योंकि मेरे दो वालिदे, my father and my mother, दोनों डॉक्टर्स हैं, तो very very busy doctors. My father is a dermatologist, my mother is an ophthalmologist. तो बचपन में क्या थे, इन लोग मेडिकल कॉलेज में काम करते थे उधर, they were practicing doctors. तो 7-8 स्कूल्स में मैंने पढ़ाई की है, तो ट्रांसफर तो होते ही रहते थे। तो क्या हुआ, ऐसा स्थिरता से जो बोलते हैं ना, तालीम में वो स्टेबिलिटी तो बहुत जरूरत है, वो मुझे मिला ही नहीं। वेकेशन में जाती थी ग्रैंड मदर के हाउस में, लेकिन उस टाइम पे क्या होता था, बस 2-3 हफ्ते के लिए जाती थी। तो कर्नाटक में जो तालीम मिलना चाहिए वो ठीक तरह से मुझे मिला ही नहीं, क्योंकि इतना हमारा ट्रांसफर होते ही रहते थे। और बचपन में भी ज्यादातर ध्यान खेल में थे <laughs> क्योंकि parents had no time. I mean, बहुत एंकरेज किया मुझे कॉम्पिटिशन्स के लिए जाने के, लेकिन ये जो शास्त्रीय संगीत का जो अहमियत है ना, वो मुझे तब समझ में नहीं आती थी। और सच बोलूं तो मुझे तालीम ठीक से मिला ही नहीं <laughs> बचपन में। लेकिन talent तो थी, इसलिए कॉम्पिटिशन्स में गाती थी, प्राइजेस मिलते थे। लेकिन अभी सोच के मुझे बहुत जो बोलते रिग्रेट होता है या अफसोस होता है कि अरे मैंने कुछ नहीं किया बचपन में, बहुत कुछ सीख सकते थे लेकिन हुआ ही नहीं। <laughs>
अच्छा गायत्री, होता क्या है जब हम लोग आर्टिस्ट से बात करते हैं और खासतौर पर शास्त्रीय संगीत से जुड़े कलाकारों से बात करते हैं तो एक बहुत संकोच होता है, बहुत अच्छी अच्छी बातें होती हैं, बदमाशियों की बात नहीं हो पाती है। तो आपने तो बता दिया कि आप बचपन में खेलने कूदने में काफी एक्टिव रहती थी, कोई बदमाशी कैसी शरारतें करती थी ये बताइए जरा।
बहुत ज्यादा ही करते थे, क्योंकि स्कूल में मुझे याद है इवन इन सेकेंड स्टैंडर्ड एक इंटरवल मिला, मैंने सहेलियों को लेके कुछ शॉप में जाके, उस टाइम पे वो आइस, उसको क्या जिप अप बोलते थे, <laughs> जिप अप मैंने सबके लिए खरीदा और मेरे घर लेके चली। 1 hour went by, nobody realized. तो we were at home chilling. Later the school authorities got scared and called, और मुझे हेड मिनिस्टर्स के ऑफिस में बुलाया, और 1 hour I had to stand in the sun like this. So <laughs> I was not a very student. I mean, I was good in studies, but I was very, very naughty. तो बहुत मुझे उस टाइम पे, अभी तो इतना स्ट्रिक्ट है, मारना नहीं चाहिए टीचर्स, मालूम है ना, बहुत नए रूल्स आए हैं, ऐसा नहीं कर, लेकिन उस टाइम पे तो केन का ऐसा निशाना आके बहुत मिला है।
बिल्कुल बिल्कुल बिल्कुल।
लेकिन when I think of it, it was like super fun, we had a very nice childhood. So it was good, good fun actually.
तो वो जिन टीचर्स से केन पड़ा हाथ पे, जब आप म्यूजिक में आपने अच्छा खासा नाम कर लिया अपना, तो कभी उनसे बात हुई और कभी उन्होंने कहा कि भाई हमने तो सोचा नहीं था कि तुम इतना आगे जाओगी?
नहीं, एक दो टीचर से अभी भी टच है कैलिकट में। तो उन लोग बोलते थे तुमको तो क्लास में फ्रंट रो में कभी दिखता ही नहीं, क्योंकि पूरे टाइम स्टेज में ही है, कुछ ना कुछ ना <laughs> ड्रामा। तो now they are very proud of me. I mean, I keep talking once in a while, and I mean obviously because मैंने कभी सोचा ही नहीं था कि मैं प्लेबैक सिंगर बनूं या गजल सिंगर बनूं, ये सब मैंने सोचा ही नहीं था। ये सब डेस्टिनी है। बहुत बाद में ये सब रियलाइजेशन हुआ कि प्रोफेशनल, ये प्रोफेशन बनाना है, ताकि मेरे हस्बैंड तो बचपन से ही उनको मालूम था कि ये प्रोफेशन बनाना ही है। उन लोगों को 3 साल से तालीम मिला है, मुझे ऐसा कुछ मिला नहीं। तो सबके साथ साइंस फालतू का किया, साइंस का डिग्री, <laughs> अभी कुछ एप्लीकेशन ही नहीं है। <laughs> तो जो किया है उसका कुछ एप्लीकेशन ही नहीं है, तो अभी क्या है, ऐसा हुआ, कुछ नहीं कर सकते। <laughs>
नहीं, लेकिन गायत्री फिर ये तो खैर बचपन की बात हो गई और परिवार में म्यूजिक के टीचर के होने के बावजूद सिंसियरली या सीरियसली नहीं सीखा शुरुआत में, लेकिन फिर वो समय कब आया जब आपने सिंसियरली सीखना शुरू किया, सीरियसली सीखना शुरू किया, और वो कैसे, मतलब वो क्या हुक था, क्या लगा कि नहीं सीखना चाहिए?
जी, बहुत अलग ही बात है, क्योंकि जो 12th मैंने तो साइंस किया, उसके बाद बीए मैंने लिटरेचर किया, इंग्लिश लिटरेचर। तो उस टाइम पे क्या हुआ, कॉलेज, जैसे मैंने बोला कॉलेज कंपटीशन, मुझे यूनिवर्सिटी में फर्स्ट मिला लाइट म्यूजिक में। तो ज्यादा छोटा छोटा मोटा रिकॉर्डिंग्स शुरू किया, मैं गाती थी क्रिश्चियन डिवोशनल, ये सब स्टूडियो में जाके गाना शुरू किया। तो तब बहुत अच्छे म्यूजिशियंस से मेरा मुलाकात हुई। तो इन लोगों ने मेरी आवाज सुन के मुझे बहुत सारे गजल का कैसेट्स दिया सुनने के लिए। उस टाइम पे कैसेट्स थे, तो मैंने गजल कभी सुना ही नहीं, सुना ही नहीं। तो पहली बार मैंने जगजीत सिंह जी को सुनने का मौका मिला, हरिहरन जी, मेहदी हसन साहब, गुलाम अली साहब, फिर परवीन सुल्ताना जी, किशोरी अमोनकर। तो एक अलग ही नया जो दुनिया है मेरे सामने आया। तो मैंने सोचा अरे ये तो बहुत रूहदार संगीत है। तो कर्नाटिक से बहुत अलग है। Carnatic also I like, but vocal style I was really fascinated by Hindustani music. So I was like I really want to learn this style of singing. तो मैंने थोड़ा कोशिश की गजल सब कैसेट सुन के पढ़ने के लिए, लेकिन उससे तो बात होगा ही नहीं, अगर सीखना है तो अच्छी तरह से सीखना ही पड़ेगा। तो अलका मारुलकर जी उस टाइम पे पूना से कोचिन एक कॉन्सर्ट के लिए आई थी और मैं सुनने के लिए गई और मुझे ऐसा प्यार हुआ, when I heard her live concert, it's beautiful singing. तो मैंने उनसे पूछा मैं आपसे सीखूं, मुझे तालीम लेने का बहुत ख्वाहिश है। तो उन्होंने बोला नहीं नहीं, मैं तो बिगिनर्स को नहीं सिखाती हूँ और आपको तो हिंदुस्तानी मालूम ही नहीं है, आपने कुछ बेसिक्स भी मालूम <laughs> नहीं है, तो चलो ठीक है, खैर कुछ तो गाओ। तो मैंने कर्नाटिक जो भी मुझे मालूम है एक छोटा सा भजन गा के सुनाया और उसको उनको बहुत अच्छा लगा। और मेरे पेरेंट्स के सपोर्ट से मैं पूना गई हिंदुस्तानी क्लासिकल सीखने के लिए। तो उस टाइम पे ये बहुत बड़ी बात थी क्योंकि ऐसा केरला से कोई नहीं जाती थी नॉर्थ इंडिया में <laughs> म्यूजिक सीखने के लिए। तो मैंने I took that decision thanks to the encouragement from my parents. और 2 साल पूरा बेसिक्स, पलटा वलटा, कैसा आकार तान, ये सब मुझे मालूम ही नहीं था। मुझे नोटेट करना भी मालूम नहीं था, सच में बताओ, मुझे ये कोमल ऋषभ ये सब मालूम ही नहीं था ऐसा होता है, क्योंकि एकदम मैं पैरट जैसा कैसेट से सीखती थी। तो जो बेसिक फंडा है म्यूजिक का, थियरी कुछ नहीं मालूम थी मुझे। तो उन्होंने ऐसा अच्छा तालीम दिया मुझे और 2 साल मैं पूना में रह के मेरा बेसिक फाउंडेशन जो है अच्छा उन्होंने बिल्ड किया। मुझे विलंबित क्या था ये सब मालूम ही नहीं था, क्योंकि कर्नाटक में विलंबित तो है ही नहीं।
नहीं।
तो ये अलग अलग जो ताल है, रूपक, झत्ताल, कुछ मालूम नहीं था। सो ये सब थोड़ा सीखा उनसे। उसके बाद क्या हुआ, अचानक से मेरा प्लेबैक का कॉलिंग आ गया, एक चांस मिला मुझे Yesu Das जी के साथ डुएट गाने का। उसके बाद इलैयाराजा सर का कॉल आया, तो पूरा पूरा फील्ड शिफ्ट हुआ, <laughs> हिंदुस्तानी से प्लेबैक में शिफ्ट हुआ।
मैं पहले दो बातें बता देता हूं, उसके बाद आपसे एक रिक्वेस्ट करूंगा। पहली बात तो ये कि इंटरव्यू की शुरुआत में आप कह रही थी कि आपकी हिंदी अच्छी नहीं है, लेकिन आप जितने अच्छे शब्दों का इस्तेमाल कर रही हैं, रूदारी, तालीम, ख्वाहिश, मतलब मैं अब ये कह सकता हूं कि मैं हिंदी भाषी हूं बचपन से, पैदाइश उत्तर प्रदेश की है तो हिंदी ठीक है, और मैं कह सकता हूं कि आपकी हिंदी भी बिल्कुल अच्छी है, इसलिए कोई उसकी जरूरत नहीं है। और दूसरी चीज मैं यही कहना चाह रहा था कि जितना आपसे बातचीत करके और आपके बचपन को समझ के लग रहा है कि आपने एक संगीत की अगर एक अनंत यात्रा जो है, उस यात्रा में आपके शुरुआती कदम जरूर बहुत मुश्किल भरे रहे कह लें, या बहुत सिंसियर नहीं रहे, लेकिन फिर आपने पिकअप बहुत जल्दी किया। गुजारिश ये करूंगा कि आपने चूंकि डिवोशनल म्यूजिक की बात की थी, तो कुछ कोई एक डिवोशनल कोई भजन अगर आप हमें गुनगुना के सुनाना चाहें तो प्लीज।
तुम हो दाता भाग्य विधाता, तुम हो दाता भाग्य विधाता, तुम्हारी दया हो जाए स्वामी, तुम्हारी दया हो जाए। लोभ कपट और मोह की नागिन, लोभ कपट और मोह की नागिन, जगत रही लिपटाए स्वामी, तुम्हारी दया हो जाए। तुम हो दाता।
क्या बात है। और इसी से जुड़ा अगला सवाल ये है जिसका जिक्र आपने भी किया और जो प्रश्न मैंने सोचा भी था कि मैं आपसे पूछूंगा। प्लेबैक सिंगिंग में आपकी शुरुआत ही Yesu Das जैसे कलाकार के साथ हुई, जो मतलब हिंदी फिल्मों में भी जिनके गाने सुपर डुपर हिट रहे हैं।
हाँ,
तो इतने बड़े कलाकार के साथ जब कोई प्लेबैक सिंगिंग का करियर शुरू कर रहा हो, जिसका मौका आपको मिला, तो एक तो वो एक्सपीरियंस कैसा था, और एक सीनियर गायक और एक बड़े कलाकार के तौर पर Yesu Das से सीखने को क्या कुछ मिला गायत्री जी को?
देखिए उस जमाने में, उस जमाने मतलब तब भी ट्रैक का तो सिस्टम था, तो मैंने रिकॉर्ड किया त्रिशूर में, उन्होंने रिकॉर्ड किया चेन्नई में। तो मैं वो मुझे वो साथ में तो रिकॉर्ड किया ही नहीं।
अच्छा,
तो रिकॉर्डिंग करने के बाद वो मामूटी जी का मूवी था, रिलीज हुआ, तब मुझे पता चला कि ये डुएट है Yesudas जी के साथ है। तो मुझे बहुत हैरान, ऐसा हैरान हुआ और ऐसी खुशी हुई। लेकिन उसके बाद उनसे मिले, बहुत बार मिले, एक पार्टी में मिले और उन्होंने बोला तुमने तो बहुत अच्छा गाया।
और कम से कम 2-3 महीने में उनका कॉल आया मुझे टूर के लिए। तो उनके साथ बहुत कुछ टूरिंग करने का मौका मिला, कुवैत, दुबई, बहुत सारी जगह। तो स्टेज में उनके साथ बहुत डुएट्स गाए और बहुत कुछ सीखने को मिला। एक दिन मुझे याद है, मैं we were staying in Hilton in Kuwait, तो he was staying in my next room और मैं सुबह से रियाज करते ही जा रही हूँ, सुबह से, एक दो घंटा, 1.5 hours I was singing. और फिर लंच के टाइम साथ में हम लंच कर रहे थे, तो Yesu Das जी ने बोला, मैंने सुना तुम्हारा रियाज, तुम आहिर भैरव गा रही थी, अच्छे से मेरे रूम में आवाज आ रही थी, बहुत अच्छा गाया, लेकिन ये सोचो आज तुम्हें तो कम से कम 8-10 गाना स्टेज में परफॉर्म करना है, तो परफॉर्मेंस के दिन इतना स्ट्रेन मत करो आवाज को, आधा आधा घंटा ही ठीक है, just do riyaz for half an hour on the day of your performance. तो मैंने सोचा अच्छा ठीक है। <laughs> सो ऐसे बहुत सारी चीजें, you know he so sweet. एक बार मुझे याद है सिंगापुर भी हम एस्प्लेनेड में साथ में परफॉर्म किया था, तो फ्लाइट में he was sitting, तो I used to ask him a lot of doubts and he would answer everything properly, and he used to say preparation is the reason for confidence, preparation is the key for success. Preparation अच्छा है तो स्टेज में कॉन्फिडेंस तो आएगा ही आएगा। तो वो स्टेज, वो पूरा फ्लाइट में बैठ के एक कर्नाटिक कृति उन्होंने लिखा, क्योंकि वो कर्नाटिक तो माहिर है उनका, कर्नाटिक भी एकदम मशहूर कलाकार है कर्नाटिक में भी, प्लेबैक तो है ही। तो सिंगापुर में लैंड करके ये मुझे ये कॉम्पोजिशन फ्लाइट में आया, मैं तुमको सुनाता हूँ। तो ऐसा it's so, it is such an enriching and amazing experience to closely associate with people like Yesu Das ji and who is now Padma Vibhushan. So from my career days, he's always been so, so encouraging. Abhi bhi baat to hota hi hai. So I'm very, very lucky to have his guidance.
अच्छा, और एक इसी से जुड़ा अगला सवाल मैं ये भी आपसे जानना चाह रहा था कि आपने जब विनायक तोरवी जी से सीखा, जो पंडित भीमसेन जोशी जी के शिष्य रहे हैं, और मतलब पंडित भीमसेन जोशी को तो हम लोग जो ख्याल गायकी है उसका स्कूल कहते हैं, अपने आप में वो पूरा इंस्टीट्यूशन रहे, और प्लस किराना घराने की गायकी, तो क्या चैलेंजेस आए आपके सामने? क्योंकि अभी आपने खुद ही कहा कि आपको विलंबित क्या होता है नहीं पता था, या उतनी जो टेक्निकल चीजें हैं शुद्ध शास्त्रीय गायन की, और उसके बाद फिर सीखना, और सीखने में भी जो कह सकते हैं कि जो सबसे प्रतिष्ठित घराने हैं भारतीय शास्त्रीय संगीत के, उनमें से एक घराने के गुरु से सीखना, तो क्या शुरुआत की अड़चने थी, क्या शुरुआत की दिक्कतें थी?
दिक्कत तो बहुत थी क्योंकि एक तो मैं प्लेबैक में इतना बिजी थी, तो पूना से वापस आई क्योंकि मुझे बहुत सारे कॉल्स आया रिकॉर्डिंग वकॉर्डिंग सब के लिए, तो मुझे शिफ्ट करना ही पड़ा क्योंकि क्यों कोई भी पूना से तो नहीं बुलाएंगे चांसेस के लिए, तो उधर रहना ही पड़ेगा साउथ में। तो मैं वापस आई और 10 to 15 shows I was doing a month, इतना ज्यादा शोज मैं करती थी। On the top of it I was anchoring television show, I was doing, वो सब भी चालू था इसके ऊपर। टेलीविजन में तो बहुत काम करती थी, लेकिन मुझे ऐसा बोर हो गया सिर्फ प्लेबैक करके करके, तो अंदर से वो जो होता है ना कि हिंदुस्तानी सीखना है मुझे बहुत, तो एक दो साल मुझे गैप हुआ पूना के बाद। उसके बाद मैंने बहुत कोशिश की अभी कहाँ से मिलेगा गुरु, where I can go and come back easily. तो Gaurav, one of my friends, Ruchira Kale, she's a very good classical singer. Ruchira ने बताया विनय थोरवी जी करके बहुत अच्छा, he's a great artist who lives in Bangalore. तो I got in touch with him and I started learning from him. तो मैं तो बैंगलोर में हमेशा रह नहीं सकती थी क्योंकि करियर के वजह से, इसलिए 2-3 महीने में एक बार जाती थी, 4 दिन रहती थी और एक राग सीखती थी, पूरा चलन वन आलाप सब मैंने सीखा, पूरा रिकॉर्ड करके then I used to work on it. तो शुरुआत में तो प्रॉब्लम्स तो होता ही है क्योंकि किराना का जो स्टाइल है, एक तो वॉइस कल्चर वो एकदम खुल के गाने का स्टाइल है और मेरा प्लेबैक तो एकदम बिल्ली जैसा, <laughs> सो उधर से ही कॉन्फ्लिक्ट शुरू हुआ क्योंकि मैं तो ऐसा दबा के गाती थी और फिर गुरुजी कहते थे अरे ऐसा थोड़ी होता है क्लासिकल में, तुमको खुल के गाना पड़ेगा ऐसे।
<laughs>
तो मैंने बोला ऐसा नहीं चलेगा क्योंकि मेरा कैरियर तो प्लेबैक मुझे संभालना ही है। तो फिर उसके बाद फिर ये पूरा ताल का जैसे मैंने बोला, लेकिन और ये भी एक प्रॉब्लम था क्योंकि केरला में मुझे प्रैक्टिस करने के लिए तबले वाला भी नहीं था। सीख के जाने के बाद तबला तो है ही नहीं, फिर तालमाला के सहारा से उस टाइम पे तो आई तबला प्रो तो थे ही नहीं, तो तालमाला तो एकदम फील ही नहीं आता, एक टक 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 करके एक आवाज आती थी, उसके साथ रियाज करना पड़ेगा। लेकिन चालू था और I learn like 20-25 ragas from him, आके आने आने जाते जाते आते जाते। और फिर उसके बाद उन्होंने बोला तुम तो बस you just keep learning, what am I getting back, <laughs> कुछ तो मुझे भी मिलना चाहिए, तुम्हारा क्लासिकल का आउटपुट ऐसे सीखे सीखे क्या फायदा है, कुछ तो प्रोग्राम्स ट्राई करो केरला में।
हाँ।
तो ऐसा केरला में छोटे छोटे सभा जो भी है उनमें से थोड़ा थोड़ा मौका मिला मुझे हिंदुस्तानी क्लासिकल गाने का।
लेकिन इतना ज्यादा नहीं, गजल का मुझे ज्यादा मौका मिलना शुरू किया। लेकिन कभी कभी मैं हिंदुस्तानी क्लासिकल भी गाती थी। फिर गुरुजी ने बोला तुमको अभी ऑल इंडिया रेडियो का ऑडिशन ट्राई करो। मैंने बोला आप क्या बोल रहे हैं, मैं तो महीने में 10 फिल्म शोज करते हैं, इसके बीच में मैं ऑडिशन क्या दूंगी। तो उन्होंने बोला अरे कोशिश तो करो यार, कम से कम रियाज अच्छा होगा, पूरा <laughs> रागों का तो रिविजन होगा।
बिल्कुल।
तो मास्टर्स तो मैंने म्यूजिक में नहीं किया, मास्टर्स भी मैंने इंग्लिश लिटरेचर में ही किया, तो मुझे थियरी भी इतना मालूम नहीं है, लेकिन जो भी है जो भी गुरुजी ने सिखाया वो सब रियाज करने की कोशिश की। और बैंगलोर ऑल इंडिया रेडियो, क्योंकि केरला में तो हिंदुस्तानी का ऑडिशन लेने वाला ही कोई नहीं है, फिर बैंगलोर जाना पड़ा ऑडिशन के लिए, और ऑडिशन किया हिंदुस्तानी क्लासिकल, और luckily first attempt itself I got B high. So B high मिलने के बाद then it's a permanent degree, if you get B then you will have to again upgrade. So B high मिला, मुझे बहुत खुशी हुई। तो ऐसा जो भी हो सके किया, लेकिन उससे ज्यादा गजल में जो गजल शोज शुरू किया उसमें तो हिंदुस्तानी क्लासिकल का बहुत एप्लीकेशन है, तो वो तालीम सब काम में आया जब गजलें गाने शुरू किया।
गायत्री, गजलों वाले आपके करियर का गजलों के पार्ट पे जाएं, उससे पहले चूंकि क्लासिकल म्यूजिक की बात चल रही है, तो क्या हम आपसे रिक्वेस्ट करेंगे कोई एक बंदिश, कोई एक राग आधारित बंदिश अगर आप सुनाएं किराना घराने की, थोड़ी सी ही सही, तो फिर उसके बाद गजल वाले पार्ट पर बढ़ते हैं।
ध स रे ग मा ग मा र सा र ग रे ग मा ग रे सा। दीन दयालु परमेश, दीन दयालु परमेश, भवभयहरण सब सुख करण, भवभयहरण सब सुख करण, दीन दयालु परमेश, दीन दयालु।
हम सब सेवक तुम्हारे चरण, हम सब सेवक तुम्हारे चरण, हम सब सेवक तुम्हारे चरण। सो दरा दीन दयालु परमेश्वरीन, दयालु परमेश्वरीन। धम ग म द सा सा ध म ग रे ग म ग रे ग रे सा दीन दया ग रे ग म म ग रे सा रे द ग रे ग द ग दीन दयालु परमेश्वर। So this is a bandish which is composed by Guruji, इसलिए मैंने गाया। पूरा अंतरे का लिरिक मैं बाद में भूल गई, लेकिन I wanted to sing a composition of his. तो अभी आपने आउट ऑफ the blue पूछा, इसलिए मैंने कुछ प्रिपेयर ही नहीं किया।
नहीं नहीं, कोई बात नहीं, बहुत हम लोग एक इनफॉर्मल जैसी बातचीत भी कर रहे हैं, ये स्टेज शो भी नहीं है।
<laughs>
अब गजल की तरफ आते हैं और आपका मतलब मेरे लिए तो बहुत चौंकाने वाली बात है कि केरल में जन्म हुआ और केरल में जन्म होने वाले एक कलाकार का गजलों में इतना इंटरेस्ट था और किस्मत आपकी यहाँ भी काम आई क्योंकि आपको यहाँ भी गुरु अच्छी मिली। मतलब शोभा गुर्टू जी की शिष्या से आप अगर गजल सीख रही हैं तो मतलब ये सारे इंस्टीट्यूशन, मतलब जैसे मैंने ख्याल के लिए कहा वैसे ही शोभा गुर्टू जी की भी मतलब जितना बड़ा नाम था मुझे बताने की जरूरत नहीं है, और वहां पर आपको एक मौका मिला उनकी शिष्या से सीखने का, तो वो भी थोड़ा सा एक्सपीरियंस शेयर करें हमसे।
हाँ, ये भी जैसे आपने बोला किस्मत की बात है, क्योंकि गजल का बहुत बहुत क्या है, केरला में गजल का इतना फैंस है, अजीब सी बात है क्योंकि मलयालियों को उर्दू तो मालूम ही नहीं है, बिल्कुल मालूम नहीं, उर्दू तो दूर की बात है, हिंदी ही मालूम नहीं।
हम्म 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 हम्म
लेकिन मोहम्मद रफ़ी साहब, मेहदी हसन साहब, शायद लोगों को वो गाना जो भी है धुन सुन के अच्छा लगता है, इसलिए गजल जो गायकी जो जॉनरा है केरला में बहुत पॉपुलर है। It's probably also because of the lot of Islamic population there.
Hmm.
Kerala Calicut में तो बहुत सारे मुस्लिम पॉपुलेशन जो है उन लोगों को बहुत पसंद है उर्दू, मालूम नहीं उर्दू लेकिन फिर भी बहुत शौक है। सो उसके वजह से गजल का environment is very big in Kerala. तो मैंने सोचा अभी क्या है, गजल का तो ऑफर्स आ ही रहा है परफॉर्म करने के लिए, ये भी सीखनी <laughs> चाहिए। तो और ये तो और मुश्किल है, क्लासिकल तो फिर भी सीख सकते हैं, गजल तो और मुश्किल है क्योंकि लैंग्वेज तो एकदम अलग है। और ये जो शब्द जो है, लफ्ज जो है, जैसे गजल, बगैर, खुशबू, खुदा, ये सब तो मलयालम में तो है ही नहीं।
हम्म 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 हम्म।
आशिकी का ये जो पैलेट्स हो, ये सब है ही नहीं मलयालम में। तो मैंने सोचा अभी मुझे अच्छे से गुरु मिलना चाहिए। तो मेरी एक सहेली है चेन्नई का, उन्होंने शुभाताई के बारे में मुझे बोला और मैंने शुभाताई को मिलने के लिए बॉम्बे आई। तो उन्होंने बोला ठीक है, शुभाताई said whenever you come to Bombay you just stay with me, क्योंकि मुझे इधर कोई रिलेटिव्स नहीं है, कोई फ्रेंड्स नहीं है, कुछ नहीं है। तो मैं जब जब भी मुझे टाइम मिलती थी मैं आती थी और उनके साथ ही रहती थी, 4-5 दिन उनके साथ एकदम मस्ती, खाना, गाना, और रात रात तक बैठ के मुझे इतनी अच्छी सुंदर गजलें उन्होंने सिखाई। और पूरा जो भी मेरा प्रोनाउंसिएशन है उन्होंने ही मुझे ठीक किया कि, और बिगिनिंग में मैं तो मुझे रोना आती थी क्योंकि मुझे आ ही नहीं रही थी ये प्रोनाउंसिएशन। तो बोलती थी नहीं तुम 100 बार अभी अभी बैठ के बोलो ये, और तुमको गजल गाना है तो तुम उर्दू कुछ भी नहीं ऐसे, you can't just do some shoddy job of it. So all the credit goes to her as to how to throw the voice for ghazal, feel से महसूस कैसे करना है, ये सब जो भी है उन्होंने ही सिखाया। तो big big thanks to her, she's like my second mother.
अब मैं आपको परेशान करने जा रहा हूं क्योंकि अब मैं आपसे एक ट्रिकी सवाल पूछता हूं। आपने गजल का नाम ले लिया तो मैं सिर्फ तीन कलाकार बता रहा हूँ, मेहदी हसन, गुलाम अली साहब और जगजीत सिंह जी। इन तीनों की <laughs> आपकी जो फेवरेट गजल हो उसकी एक एक लाइन गुनगुना दीजिए। फेवरेट गजल चुनना आपके लिए मुश्किल होगा मेरे ख्याल से।
अच्छा, बात करनी मुझे मुश्किल कभी ऐसी तो न थी, जैसी अब है, जैसी अब है, जैसी अब है तेरी महफिल कभी ऐसी तो न थी, बात करनी। मेहदी हसन आपका हो गया। अभी गुलाम अली जी का।
अजीज इतना, अजीज इतना ही रखो कि जी संभल जाए। अजीज इतना ही रखो कि जी संभल जाए। अब इस कदर भी न चाहो के दम निकल जाए। अजीज इतना ही रखो कि जी संभल जाए। तो this is one of my favourite ghazals of Ghulam Ali ji. थोड़ा जोकाउंस मिश्र मालकाउंस के रूट में है ये। <laughs>
जगजीत जी रह गए,
जगजीत जी, अरे आपको बोलना चाहिए था, ये सब मैं प्रिपेयर करके आती थी। शाम से आँख में नमी सी
क्या बात है।
आज को तेरा दर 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 शाम से आँख में नमी सी है, शाम से आँख में नमी सी है, आज फिर आपकी कमी सी है। शाम से आँख में नमी सी है, आज फिर आपकी कमी सी है। शाम से आँख में नमी सी है,
Gayatri, अब सुना है कि भी इसी लाइन में गुनगुना ही दीजिए, क्योंकि अहमद फराज साहब को कैसे भूल सकते हैं, और उस गजल को तो आपने बहुत गाया है।
ठीक है, वो तो मेरी ही एल्बम का है।
जी, इसीलिए।
तो ये भी जो मैंने करेज लिया कि एक पूरा एल्बम रिलीज करना, वो उर्दू एल्बम रिलीज करना मेरे लिए तो it's a big thing, because Kerala से आके completely produce an Urdu album and luckily by God's grace मुझे अच्छा सा लॉन्च मिला। पंकज उधास जी ने लॉन्च किया खजाना फेस्टिवल में। अभी सभी जगह में whenever I get a ghazal mehfil I sing it all the time. Ahmed Faraz ji का तो thank you, thank you.
इसीलिए मैंने ये रिक्वेस्ट की।
और अहमद फराज जी का सच ब्यूटीफुल रोमांटिक लिरिक्स, इतना खूबसूरत उन्होंने लिखा है। सुना है लोग उसे आंख भर के देखते हैं, सुना है लोग उसे आंख भर के देखते हैं। सोस के शहर में कुछ दिन ठहर के देखते हैं, सुना है लोग, सुना है लोग, सुना है लोग, सुना है रात है उसको खराब हालों से, खराब हालों से, खराब हालों से, खराब हालों से। सुना है रात है उसको खराब हालों से, सो अपने आप को बर्बाद करके देखते हैं।
क्या बात है,
सोस के शहर में कुछ दिन ठहर के देखते हैं। सुना है लोग, सुना है लोग, सुना है लोग।
क्या बात है, बहुत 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 धन्यवाद गायत्री, बहुत मजा आया इस बातचीत में। और जैसा मैंने कहा कि हमने तो अब शरारत की बात भी कर ली और हाथ पर बेंत पड़ने की बात भी कर ली, संगीत की बात भी कर ली, गजलों की भी बात कर ली। रागगीरी की तरफ से बहुत ढेर सारी आपको शुभकामनाएं, आपका संगीत सफर यूं ही चलता रहे और जो महक है इसमें, जो प्योरिटी है वो यूं ही कायम रहे। आप ऐसे ही आपके जो संगीत के संस्कार हैं उनको बचा कर रखें और मजबूत करें, ऐसी हमारी बहुत ढेर सारी शुभकामनाएं आपको। और वक्त निकालने के लिए एक बार फिर से बहुत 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 धन्यवाद।
Thank you very much, Raaggiri, for giving me this lovely, lovely platform. And it's been a great pleasure to talk about music और आपने इतने अच्छे अच्छे questions पूछे संगीत के बारे में, बहुत मजा आया। Thank you very much. It's truly my pleasure and privilege.